हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cdp queen Himanshi ma'am पर। तो हम लोग बात कर रहे थे EVS के NCERT बेस्ड क्वेश्चंस के बारे में, जिसमें हमने क्लास थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ के सारे के सारे क्वेश्चंस कर लिए थे। और आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे EVS के पेडोगॉजी बेस्ड क्वेश्चंस के बारे में। अगर आप लोगों ने पुरानी वाली जो वीडियोज हुई हैं जिसमें हमने क्लास थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ के सारे क्वेश्चंस करवाए हैं वो नहीं देखी हैं तो आप लोग उनको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ से आप लोगों के करीब पंद्रह क्वेश्चंस बनने वाले हैं। तो चलिए आज की क्लास को बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, विज्ञान के प्रतिभाशाली छात्र की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अधिक लाभदायक है? ऑप्शन नंबर एक है, कमज़ोर छात्रों की मदद के लिए उसे प्रेरित करना। ऑप्शन नंबर टू है, उसे जांच करने के लिए। ऑप्शन नंबर सी है, नई परियोजनाओं में उसकी मदद करने के लिए। ऑप्शन नंबर डी है, उसे स्व अध्ययन के लिए निर्देश देना। चलिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर दीजिए, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर सी जिसने भी लगा रहेगा बिल्कुल सही, नई परियोजनाओं में उसकी मदद करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राथमिक स्तर पर EVS पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है? जहाँ पर भी नहीं लिखा आप लोगों को देखने को मिल जाए वहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को उसको अंडरलाइन कर देना है उसके ऊपर, या फिर गोला कर देना है। फिर उसके बाद में आपको आंसर्स पढ़ने हैं। पहला लिखा हुआ है, प्रकृति और सामाजिक पर्यावरण के बारे में जिज्ञासा जगाना। दूसरा लिखा हुआ है, संज्ञानात्मक और मनोगतिक कौशल के विकास की ओर ले जाने वाली समावेशी और व्यवहारिक गतिविधियों को संलग्न करना। ऑप्शन नंबर सी लिखा हुआ है, मूल्यांकन के लिए शब्दों और परिभाषाओं के साथ शिक्षार्थियों का नेतृत्व करना। नंबर डी लिखा हुआ है, जीवन और पर्यावरण की चिंता के मूल्यों को आत्मसात करना। चलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर दीजिए। आज की क्लास में 21 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। अगर आप लोग 21 क्वेश्चंस में से 18-19 क्वेश्चन सही से कर ले रहे हैं तो आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी है, ये मान लीजिएगा। चलिए तो ये क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या हो रहेगा? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर नंबर सी बिल्कुल सही हो रहेगा। मूल्यांकन के लिए शब्दों और परिभाषाओं के साथ शिक्षार्थियों का नेतृत्व करना। आप लोगों को पता ही होगा, जहाँ पर भी परिभाषाओं पर बल दिया जाए वो हमेशा ऑप्शन निगेटिव हो जाता है। और क्वेश्चन भी कैसा था, क्वेश्चन भी हमारा निगेटिव था, इसीलिए इसका आंसर सी हमेशा सही हो रहेगा। निगेटिव क्वेश्चन के साथ में निगेटिव आंसर ही सही होता है। नेक्स्ट है, EVS पाठ्यपुस्तक में रेलवे टिकट का नमूना दिखाने का विचार। ऑप्शन नंबर एक लिखा हुआ है, छात्रों को रेल किराए के बारे में बताना है। ऑप्शन नंबर बी लिखा हुआ है, उन्हें टिकट में उपयोग किए जाने वाले विभिन्न संक्षिप्त अक्षरों का ज्ञान प्राप्त करना है। ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, निर्णय लेने के लिए छात्रों के कौशल को बढ़ाना है। ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, वास्तविक जानकारी के साथ बातचीत करने और अवलोकन के कौशलों को विकसित करने का अवसर देना है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर दीजिए।
क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर? तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। याद रखिएगा, जहाँ पर भी वास्तविक जीवन से या फिर वास्तविक जानकारी से बच्चों को जोड़ा जाए, वो ऑप्शन हमेशा आपका सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज अंकुरण की अवधारणा को सबसे अच्छे तरीके से पढ़ाया जा सकता है। अब आपके सामने चार विकल्प दिए गए हैं। चलिए तो आइए इनमें से किस विकल्प द्वारा बीज अंकुरण की अवधारणा को सबसे अच्छे तरीके से पढ़ाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है, अंकुरित बीज को कक्षा में दर्शाकर और अंकुरण की प्रक्रिया समझाकर। ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, बोर्ड पर ड्राइंग के माध्यम से अंकुरण चरणों को प्रस्तुत करके। ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, बीज बोने के लिए विभिन्न चरणों का पालन करने और उनका चित्र बनाने के लिए कहकर। ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, बीज अंकुरण की तस्वीरें दिखाकर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर दीजिए। क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर? तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा, बीज बोने के लिए विभिन्न चरणों का पालन करने और उनका चित्र बनाने के लिए कहकर, यानी क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा ईवीएस पाठ्य पुस्तक में पहेली और पजल को शामिल करने का उद्देश्य नहीं है। जहाँ पर भी आप लोगों को नहीं देखने को मिल जाए में, वहाँ पे आप लोगों को अच्छे तरीके से पढ़ना है, फिर क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। पहला ऑप्शन लिखा हुआ छात्रों में आलोचनात्मक चिंतन क्षमता विकसित करना। ऑप्शन नंबर टू में लिखा हुआ है छात्रों में तर्क क्षमता विकसित करना। ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है छात्रों के मन को भ्रमित करना। और ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है छात्र के मन को भ्रमित करना और उन्हें उस भ्रम का आनंद लेने देना। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर दीजिए। क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर नंबर सी जिसने भी लगा होगा बिल्कुल सही, छात्र के मन को भ्रमित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईवीएस शिक्षक के रूप में आप छात्रों को चिड़ियाघर ले जाने की योजना बनाते हैं। निम्नलिखित में से आप छात्रों को कौन सी गतिविधि करने की अनुमति नहीं देंगे? ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है, चिड़ियाघर में उन जानवरों की तस्वीर लेना जिन्हें वे वहां देखेंगे। ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, चिड़ियाघर में वे जो कुछ भी देखते हैं उसका चित्र बनाने के लिए अपनी ड्राइंग की किताबें साथ में ले जाना। ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, चिड़ियाघर में जानवरों के लिए बहुत सारा खाना साथ ले जाना। ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, चिड़ियाघर में विभिन्न जानवरों द्वारा खाए जाने वाले भोजन का पता लगाने की कोशिश करना। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिए। इनमें से आप कौन सी अनुमति अपने छात्रों को नहीं देंगे? क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर? तो सभी को बताना चाहिए, चिड़ियाघर में जानवरों के लिए खाना नहीं ले जा सकते हैं जिस पर रोक लगी हुई है, इसीलिए इसका आंसर नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, प्राथमिक स्तर पर मूल्यांकन में शामिल होना चाहिए, यानी जो आपकी वन टू फिफ्थ की क्लासेज हैं उसमें मूल्यांकन में क्या शामिल होना चाहिए। ऑप्शन नंबर एक है, शिक्षार्थियों और अभिभावकों के साथ निरंतर और असंचरित अवलोकन।
ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, प्रत्येक सप्ताह किए गए औपचारिक परीक्षण और खेल शामिल होने चाहिए और रिपोर्ट कार्ड में दर्ज किए होने चाहिए। ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, वर्ष के अंत में अर्धवार्षिक और वार्षिक परीक्षाएँ। ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, पास या फेल के रूप में युवा शिक्षार्थियों को मूल्यांकित करने के लिए हर सप्ताह गृह कार्य और कक्षा कार्य। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर दीजिए, क्या रहेगा इसका सही आंसर? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही रहेगा, शिक्षार्थियों और अभिभावकों के साथ निरंतर असंचरित शिक्षक अवलोकन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, EVS कक्षा में सरल प्रयोग और प्रदर्शन किए जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर एक है, छात्रों को अपने दम पर सीखने और अपने अवलोकन कौशलों को अच्छा बनाने में सहायता के लिए। ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, वरिष्ठ कक्षाओं में जो किया जा रहा है उसका पालन करने के लिए। ऑप्शन नंबर सी है, छात्रों द्वारा उठाए गए प्रश्न के आधार पर विचार करने और विश्लेषण अवलोकन को रिकॉर्ड करने के लिए। ऑप्शन नंबर डी है, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए छात्रों को नियंत्रित करने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर दीजिए, क्या रहेगा इसका आंसर? तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, छात्रों को अपने दम पर सीखने और अपने अवलोकन कौशलों को अच्छा बनाने में सहायता के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, असाइनमेंट के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन नंबर एक है, विविधता और अभ्यास कराने के लिए असाइनमेंट को हर दिन गृह कार्य के बाद कक्षा कार्य के रूप में दिया जाना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी है, असाइनमेंट मूल्यांकन का एकमात्र तरीका होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी है, असाइनमेंट शिक्षार्थियों को जानकारी हासिल करने, अपने स्वयं के विचारों का निर्माण करने और उन्हें स्पष्ट करने का अवसर प्रदान करते हैं। ऑप्शन नंबर डी है, माता-पिता, भाई या बहन द्वारा उनकी प्रतिभा के आधार पर असाइनमेंट किया जा सकता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर दीजिए, क्या रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर सी जिसने भी लगाया रहेगा बिल्कुल सही, असाइनमेंट शिक्षार्थियों को जानकारी हासिल करने, अपने स्वयं के विचारों का निर्माण करने और उन्हें स्पष्ट करने का अवसर प्रदान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानचित्र को पढ़ने के लिए आवश्यक कौशल शामिल है। यानी अगर आप लोगों को किसी मानचित्र को पढ़ना है तो आपके पास कौन से कौशल होने चाहिए? ऑप्शन नंबर एक है उत्कृष्ट ड्राइंग और पेंटिंग। ऑप्शन नंबर बी है एक ग्लोब की गणना और रेखाओं की स्थिति का उपयोग करने की क्षमता। ऑप्शन नंबर सी है अर्थपूर्ण क्षमता निर्माण करने के लिए उत्कृष्ट संचार क्षमता। ऑप्शन नंबर डी है स्थान, दूरी, दिशाओं की सापेक्ष स्थिति को समझने की क्षमता। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर दीजिए।
तो क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, स्थान, दूरी और दिशाओं की सापेक्ष स्थिति को समझने की क्षमता। नेक्स्ट है, ईवीएस कक्षा में अवधारणाओं को समझाने के लिए कविताओं और कहानी कहने का उपयोग मदद करता है। ऑप्शन नंबर एक है पाठ को सुखद और रोचक बनाने में। ऑप्शन नंबर बी है विश्वसनीय और वैश्विक स्तर पर दुनिया की प्रकृति की कल्पना करना और उसका पता लगाने की छात्र की क्षमता को बढ़ावा देने में। ऑप्शन नंबर सी है शिक्षार्थियों के बीच भाषा और सांस्कृतिक विविधता का ख्याल रखने में। ऑप्शन नंबर डी है छात्र की ऊर्जा को सही दिशा में ले जाने में। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर बी जिसने भी लगा होगा बिल्कुल सही, विश्वसनीय और वैश्विक स्तर पर दुनिया की प्रकृति की कल्पना करने और उसका पता लगाने में छात्रों की मदद करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ईवीएस कक्षाओं को शिक्षार्थियों को हाथों पर गतिविधियों और जांच में शामिल करना चाहिए क्योंकि इससे उन्हें मदद मिलती है। ऑप्शन नंबर एक है अपने वातावरण में स्वतंत्र रूप से घटनाओं का अन्वेषण करें। ऑप्शन नंबर बी है विज्ञान सीखने के लिए प्रयोगशाला से संबंधित कौशल विकसित करना। ऑप्शन नंबर सी है वैज्ञानिक अवधारणाओं को बेहतर तरीके से जानें। ऑप्शन नंबर डी है विषय में रुचि का विकास करना। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर दीजिए। क्या हो जाएगा इसका आंसर? अपने वातावरण में स्वतंत्र रूप से घटनाओं का अन्वेषण करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षिका अपने छात्रों को पीटी सरीसृप के बारे में पढ़ाते हुए वह कई उदाहरण देकर पाठ शुरू करती है और छात्रों से उन विशेषताओं को खोजने के लिए कहती है जो उनके पास थी, वह उपयोग कर रही है। ऑप्शन नंबर एक है प्रेरक दृष्टिकोण का, ऑप्शन नंबर बी है डिडक्टिव अप्रोच का, ऑप्शन नंबर सी है इंडक्टिव डिडक्टिव अप्रोच का, ऑप्शन नंबर डी है डिडक्टिव इंडक्टिव अप्रोच का। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर दीजिए। वह किस अप्रोच का प्रयोग कर रही है? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, प्रेरक दृष्टिकोण का उपयोग कर रही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह, कक्षा पाँच के छात्रों के लिए एक शिक्षिका जानवरों के बोझ पर एक कक्षा ले रही है। चर्चा करने से पहले वह एक वीडियो दिखाती है जहां एक गधा सामान से भरा हुआ है और गधा चलते समय लंगड़ा कर चलता है। शिक्षक अपने छात्रों के साथ चर्चा करने की कोशिश कर रही है। ऑप्शन नंबर एक है गधे की उपयोगिता, ऑप्शन नंबर बी है गधे का उपयोग परिवहन के लिए किया जा सकता है, और ऑप्शन नंबर सी है पशुओं का अधिभार और शोषण, और ऑप्शन नंबर डी है ए व बी दोनों। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर दीजिए।
तो क्वेश्चन नंबर चौदह का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा, पशुओं का अधिभार और शोषण। नेक्स्ट है ईवीएस के पीछे की विचारधारा अरबिंदो और गांधी जैसे शिक्षक विचारकों के दर्शन के साथ मेल खाती है। जैसे कि ईवीएस डैश लिखा हुआ है, बच्चों में समस्या सुलझाने की क्षमता विकसित करना। सेकेंड में लिखा हुआ है बच्चों का समग्र विकास। नेक्स्ट है बच्चों में सामाजिक क्षमताओं का विकास करना। और चौथा ऑप्शन है ये सभी। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर दीजिए, क्या रहेगा इसका आंसर? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही रहेगा, बच्चों का समग्र विकास या संपूर्ण विकास। नेक्स्ट है ईवीएस वर्ग के लिए बच्चों के प्रश्न महत्वपूर्ण हैं क्योंकि वे एक संकेतक हैं। ऑप्शन नंबर एक है बच्चों को क्या नहीं पता है। ऑप्शन नंबर टू है बच्चे क्या जानना चाहते थे। ऑप्शन नंबर सी है यह स्वीकार करता है कि शिक्षक समझाने में सक्षम नहीं था। ऑप्शन नंबर डी है बच्चों की याद करने की क्षमता पर। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर दीजिए, क्या रहेगा क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का ऑप्शन नंबर बी जिसने भी लगा रहेगा बिल्कुल सही, बच्चे क्या जानना चाहते थे। नेक्स्ट है ईवीएस में स्टोरी टेलिंग एक प्रभावशाली शिक्षण रणनीति है। ऑप्शन नंबर एक है यह सीखने वालों को सुनने की क्षमता विकसित करने में मदद करता है। ऑप्शन नंबर बी है या दूसरों के संदर्भ में स्थिति की कल्पना करने की क्षमता विकसित करता है। ऑप्शन नंबर सी है इससे शिक्षार्थियों में कहानी लेखन की क्षमता विकसित होती है। और ऑप्शन नंबर डी है यह पाठ को बहुत रोचक बनाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर दीजिए। ईवीएस में स्टोरी टेलिंग एक प्रभावशाली शिक्षण रणनीति क्यों है? क्या रहेगा? यह दूसरों के संदर्भ में स्थिति की कल्पना करने की क्षमता विकसित करता है, यानी क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो रहेगा। नेक्स्ट है एक प्राथमिक शिक्षक बच्चों के साथ ईवीएस कक्षा में विभिन्न फसल त्योहारों पर चर्चा कर रहे हैं, यह उनकी मदद करेगा। ऑप्शन नंबर एक है इन त्योहारों के बारे में जानना। ऑप्शन नंबर बी है हमारे देश में कटाई की प्रक्रिया के संबंध में मौजूद विविधता को समझना। ऑप्शन नंबर सी है उनके अनुभवों को अर्थ प्रदान करके। ऑप्शन नंबर डी है ए व बी दोनों। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का ऑप्शन नंबर डी जिसने भी लगा रहेगा बिल्कुल सही, यानी इसके ए और बी दोनों विकल्प सही थे। नेक्स्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर उन्नीस, विज्ञान ज्ञान एक गतिशील शरीर है। ऑप्शन नंबर एक है इसमें वैज्ञानिक प्रक्रिया शामिल है। ऑप्शन नंबर बी है यह समय के साथ बदलता रहता है। ऑप्शन नंबर सी है इसमें रचनात्मक लोग शामिल हैं। ऑप्शन नंबर डी है इसका विस्तार होता रहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर दीजिए। विज्ञान ज्ञान एक गतिशील शरीर है।
तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा, यह समय के साथ बदलता रहता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, विज्ञान में व्यवहारिक कार्य में छात्र शामिल हैं। ऑप्शन नंबर एक है केवल प्रयोग, ऑप्शन नंबर बी है प्रयोगशाला केवल काम करती है, ऑप्शन नंबर सी है दोनों सामग्री और प्रत्यक्ष अनुभवों से जुड़ना, ऑप्शन नंबर डी है हाथों के अनुभव ही। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर दीजिए। तो आई होप आप लोगों ने अब तक इसका सही से आंसर कर दिया होगा। क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा, दोनों सामग्री और प्रत्यक्ष अनुभवों से जुड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, विज्ञान शिक्षण में दृष्टिकोण होना चाहिए, बाल केंद्रित दृष्टिकोण होना चाहिए या फिर स्कूल केंद्रित, पाठ्यक्रम केंद्रित या फिर शिक्षक केंद्रित। चलिए बताइए विज्ञान शिक्षण में दृष्टिकोण कैसा होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, बालक केंद्रित यानी बाल केंद्रित दृष्टिकोण होना चाहिए। तो ये थी आज की हमारी क्लास। आई होप आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी और आप लोगों के ट्वेंटी वन क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं आप लोगों को कमेंट करके बताना है। चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।